और जब direct selling को लोग इतना जानते नहीं थे, पहचानते नहीं थे, उस समय उन्होंने वो निर्णय लिया। और मुझे आज भी याद है उन्होंने अपनी नौकरी को साइड में कर दिया था।
अच्छा, मतलब नौ, नौकरी को प्राथमिकता नहीं देते थे।
विदाउट विद नहीं, मेरे को आज भी याद है कि जब बिज़नेस उनको समझ में आ गया था तो वो विदाउट पे इस बिज़नेस में आ चुके थे और इस बिज़नेस को करने के लिए दिन रात वो मेहनत करने लग गए। दो दो तीन तीन महीने तक मैंने उनको स्ट्रगल करते हुए देखा है ज़बरदस्त तरीके से। और कभी-कभी तो हमारा परिवार भी बोला करता था, मेरी मदर भी बोला करती थी कि ये आप क्या कर रहे हैं, आपने नौकरी को साइड में रख के ये कहाँ लग गए काम में। तो मेरे फादर अक्सर एक बात बोला करते थे कि ये क्या चीज़ है इसका तुम्हें अभी नहीं पता लगेगा, लेकिन ये आने वाले समय में क्या देगा इसका भविष्य, मतलब वो भविष्य को पहले ही देख रहे थे।
राइट।
अगर मैं दूसरे शब्दों में कहूँ तो मेरे को ऐसा लगता है कि अगर किसी इंसान ने समय को समय से पहले पहचान लिया तो वो इंसान आने वाले भविष्य के अंदर बहुत बड़ा कर जाता है।
हम्म राइट।
और कहीं ना कहीं मेरे फादर ने direct selling को उस समय पहचान लिया था काफ़ी हद तक, और ये चीज़ काफ़ी हद तक मेरे परिवार के अंदर मील का पत्थर साबित हुई।
हम्म हम्म।
नौकरी को साइड में रख लिया, मेरी मदर भी काफ़ी परेशान रहने लग गई कि क्या करने लग गए। तो एक लाइन उन्होंने मुझे बोली थी मेरे परिवार को कि बेटा ये बिज़नेस मैं मेरे लिए नहीं कर रहा।
अच्छा।
उन्होंने कहा था कि सरकार मुझे पच्चीस हज़ार रुपया सैलरी देती है और मैं शायद जब रिटायर होऊंगा तब तक मेरी सैलरी काफ़ी अच्छी होगी, मुझे ज़रूरत नहीं है। लेकिन इस बिज़नेस की ताकत ये है कि ये बिज़नेस मैं इसलिए कर रहा हूँ कि कल को अगर मैं दुनिया में रहूँ चाहे ना रहूँ, या फ्यूचर में तुझे नौकरी मिले या ना मिले, ये बिज़नेस जहाँ से मैं छोड़ूंगा वहाँ से तू चालू करेगा।
अच्छा, ये उस समय कहते थे वो?
बिल्कुल, ये उस समय वो बात बोलते थे और मुझे आज भी याद है ये बात जब उन्होंने मेरे परिवार को बोली थी तो हमें कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि शायद एक सपना सा है जो फादर देख रहे हैं, ऐसा हो सकता है क्या, पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं उनको विज़न समझ में आ गया था। और ये उनकी बात जो उन्होंने हमको 2001 में बोली थी और वो बात आज भी हमारे दिमाग में गूंजती है, परिवार में गूंजती है कि उनको वो चीज़ समझ आ गई थी।
मतलब जब उन्होंने शुरू किया उसी समय उनका ये विजन था कि ये जो बिजनेस मैं आज कर रहा हूँ direct selling और नेटवर्क बनाऊंगा तो इसका फायदा आगे जाके फैमिली को और सब लोगों को मिलने वाला है।
जी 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 जी, ये विज़न उनको उसी समय समझ में आ गया था।
अच्छा।
और मेरे को उन्होंने बताया था कि बेटा ये एक ऐसा व्यापार है कि जहाँ पर एक बार अगर आपने नेटवर्क पे काम कर लिया तो मुझे ऐसा लगता है कि इस नेटवर्क में काम लोग कुछ और करेंगे और इनकम आपको आएगी।
हम्म।
और ये सबसे बड़ा स्टेब्लिश है इस बिज़नेस के है कि आपका परिवार, आपकी फैमिली इस बिज़नेस में सिक्योर हो जाती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं उनकी वो सोच जो उनको सन दो हज़ार, दो हज़ार एक में पता लगी थी, वो आज मेरे परिवार के अंदर बहुत काम आ रही है।
That's great sir.
अगर आपने अभी तक chat with Surender Vats channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिले और हमारी किसी वीडियो को मिस ना करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके अपना प्यार जरूर दें।